अब खत्म होने ही वाला है कुछी देर में बच्चे बाहर आने वाले हैं यह एक बहुत ही पॉपुलर कोर्स है जामिया के नहीं हरी यूनिवर्सिटी की और इस पेपर को देने के लिए हर बच्चा सोचता है कि मैं तो करी लूँगा इस पेपर को भी लोग टेकल कर सकते हैं जो 60 मतलब जामिया के लिए आपका 60 ही हो तभी आप सेलेक्ट हो सकते हैं बच्चे बहुत वाम फिल करते हैं उसमें भी चुनिंदे बच्चे कर पाते हैं वह चुनिंदे बच्चे वह होते हैं जिनको लिखना अच्छे से आता है इस वीडियो में बने रही है वीडियो के आखिर तक भी इंग्लिश ऑनर्स कैसे हो अपका पेपर अबरेज पिकर्स मैंने जादतर पीवाई क्यू पड़े थे यार इसमें से लेक दो क्वेस्चिन ही आए पीवाई की मिसे जादतर नहीं क्वेस्चिन से अपने स्लेबस दे और जो प्राइस होता है लाइक नोबेल प्राइस लिटरेचर और इस चीज़ के लिए भी बहुत आद देखना बगता है और बेसे कि इंग्लिश ग्रामर वतो आपकी प्राइए लापकी स्टों होनी जाहिए अब्यक्ति अबजक्ति दोनों के लिए सेमी पैटन है सेमी स्ल चाली ने भी डाुस है उन्यामर वैसी माली य। रही जा हो एया सक्षा पैंश मालिश था तो लेके अगान्द बढ़ों जो पांच वहाइं तो बाद उसके बाद उसके बाद मतलब उन्हों नेक निक इनकरिक सेंटन्स दे रहाख था था दिन एक आप तो पर उसके अड़ीज पॉर। पर बढ़िया गया एंट बहुत सारी वीडियो देखी ती ओनलाइन मेरा वो सारा अच्छा चला गया मैं तो है कि इसके लिए इसके लिए जितने ऑथर्स हैं पेंडेंस हैं जितने भी एक लिए स्टेंटी सिस्टीन तक के जितने भी ऑफ फो जो जो पुलीच सप्राइज हु उपक कर लीजे और उनकी कम से कम से स्टोरी नाइन समझे से टेंपेस्ट वह गया गया मैं पेंट की लिए वह उसका बस बेसिक वह पता नहीं कौन-कौन था नहीं से सब्सक्राइब बिवाव सपीच में हर साल कुछ न कुछ अपडेट होता है तो यह न्यूव पिगर एप्ज़ क्या इस साल भी कुछ न्यू पूछ है वह लोगों को सर्च करके सारे पढ़ लेनी चाहिए इतने इंपोर्टेंट है वो उससे उससे कवर अब हो जाए लेकिन इस बाट फोर से तफ थे आई तिंग यह वाले देते लाइक पुराने वाले नहीं देंगे मैटफर अगरा नहीं देंगे विल्कुल पीजी नहीं देंगे आप से वह पुशिंगे कि सॉनेट में क्या डिसन्स होत पूछा जाता है नहीं नहीं बस जो इंपोर्टेंट एक दो जैसे इस बार अमिताव घोश्क आयाते तो अमिताव घोश्क वेरी पॉपलर जो एक दो इंपोर्टेंट राइटेस उनका तुन पर टाइब हो जाएगा अगर आपका करेंट भी आता है तो लिट्रेचर से ही बिल्कुल भी तो एविधिंग इस प्रॉपर लिटरेचर अब बात करते हैं अब बात करते हैं इसको सब्चेक्टिव पोश्क पूछे करने को बोलते था तो वह नहीं था तो उन्हें बोलते हैं आपको कुछ सेंटेंसे दे रखे हैं फाइव आपको उनमें से जो भी एरर इसको सपोट करने उसे सही करके रिराइड करना वह असान होता है तो करते हैं तक फिर उसके बार आपसे वो पूछे का वन बड सब्स्टुचिशन विच वेरे इंप्रेंट बोलरी होते है तो स्टडियों क्या होता है त तो सिंपल सिंपल और वाकी ऐसे का भी टॉपिक सिं एड लिटरेचर यह देखा गया है कि एसने बहुत इजी टॉपिक पूछते हैं ताकि आपकी लिखने की शैली देखिए कि उतना इजी टॉपिक को पके तना अच्छा से लिखते हैं जितना जादा पता है उतना परस्पेक्टिव आपको आते हैं आप सार बेसिकली को आप अपने एक्सपीरिंस से क्या सजेशन देना चाहेंगे हर दिन आप पढ़ाई करो एट-least टेक आप टू आर्स एवरी डे एंड वाच बी एंग्लिश वीडियो तो आपके लिए बहुत इजी हो जाए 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 मेरे नाम पानिया अजर है कहां स यह जाए ठीकिंदी फाइफ क्यां के अबजीटिव थोड़ा सा ओर्ट था लेकिन सभी अच्छा था आप में कितनें कुछन शेंट के कुछ कुछ जाता है और सभी सिक्स्टीमाक्स को अच्छा आपने बोलो जाए तो कॉन सबुजा आपको कॉश्यंस से इस एरिया तो जब को प्यूच्छ नहीं था था एक दो क्वेश्ट लास्टर फीवाइड था था इस बार विल्कुल डिफेंट था और एसे क्वेश्ट थे काफी अलगते हैं मतलब दो कोई क्वेश्ट याद रिपकर्ट लगा को हां कि अप्टी सारे में इस मैं इस कि इडिशन से तो एक बहुत ही पॉपिलर कोर्स इसमें बहुत की कंडिडेट्स होते और बहुत सारी चीज़ पता होती है कि हम बेसिक से पड़ते आ रहे हैं इसको इसलिए दिरे दिरे इसको डिफिकल बनाते हैं चले और बात किरते हैं इंग्लिश ऑनर्स में जो पुछा जाता है कुछ बता स इसे इस में ऐसा होता कि बचे यह पूछते हैं कि जो आधर जो सारे नहीं तो इतना नहीं होता इंडियन राइटर्स जा पुराने राइटर्स जाधा पढ़ने होता है पुराने में भी जो फेमस है वो पढ़ है या सब को पढ़ है क्योंकि वो तो कहीं से भी पूछ लेते हैं वो तो इतना कोई भी नहीं बढ़ पाएगा आज तो नहोंने बहुत ही अजीव अजीव पूछे तो मैंने थोड़ी प्रेपरेशन थी टॉपिक पर तो वो मेरा अच्छा हुआ है त्री एंड़ाफ पेज लिग देना काफी स्पेस देते हैं तो थोड़ा और लिखना पर लिए लिमिट वन मिट सब्स्टिशन थे फाइव मांक्स के वो मेरे काफी अच्छ हुए सारे आते थ सब्सक्राइब करने थे या एक करने था था टेम था एक फॉर में से वन थार्टी मांक्स अच्छा बहुत बच्छे लास व्लास टाइम में तयार होते हैं कि मुझे आप फॉर्म फिल करते हैं तो उनके लिए क्या सभी पर्ण करने कि पढढ़े चूपिप्ति परसंट करो बहुत लर्णिंग इसमें एसे के लिए बहुत प्रैक्टिस चाहिए होती है इसे सिंपल स्कूल वाला ऐसे नहीं लिखना होता है वो काबलरी बेल्ड करनी पड़ेगी तो महनत तो बहुत है इस कोर्स में भी जुद कर रहे हैं वही जानते हैं वार्कितों बोल देते हैं क कि अधिया और आज और अधिया था वह भी इतना हार्ट कॉम्प्रियेंशन नहीं था अपकमिंग एस पर उनको क्या सजेशन देना चाहिए अपने एक्स्पीरेंस से टाइम मैनेजमेंट को भी मतने नजर रखते हैं सबसे पहले में सी क्यों जल्दी जल्दी और मैंने सब ऐसे पहले नहीं किया मैंने ऐसे लिखने के बाद वनमर्ट सब्स्टिट्यूशन एंन एर्र स्पोर्टिंग किया उसके बाद लास्त मैंने कॉम्प्रियेंशन किया क्योंकि OMI शीट वह पहले ले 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 तो ऑबजेक्टिव आपको पहले करना होगा चले मैं उमीद करती तो वैसे बहुत अच्छा हुआ है बट जो पड़के नहीं आया उसके लिए अबसी टाफ है और लेंदी तो नहीं था वैसे बट मेरा ठीक था आपने बोला कि अच्छा हुआ है तो मतलब क्या पोर्शन था क्या अच्छी लगी और एमसी क्यूंड फगेरा बुक्स अगे बारे में था और बागी तो लेट्रेचर पार्टी था तो वह इसी था ग्रामर पार्ट राइटिंग पार्ट जिता था वह इसी था जो जामिया स्लिबस इसका बताती है क्या वो सफिशिंट या उसको और बताना चाहिए था मेरे एक तो पार्ट के लिए ठीक है एक तो पारग्राफी आता है जो पढ़के क्वेस्टिन जांसर करने होते हैं और ग्रामर आती है लाइन्स दे देते हैं सेंटेंस उसे करेक्ट करके लिखना होते तो वह इसी था ऐसे सेंटेंस तो नहीं कि बहुत डिफिकल कि बच्चा फॉस् इस बार आप एमन पिर से लेक्ट हो थांक्यू